अक्सर जब भी हम किसे उलजन में फसते हैं तो हम सिचुएशन को कोसते हैं कई बार इश्वर को कोसते हैं लेकिन हमें ये अनुभव नहीं होता या ये पता नहीं होता कि हमसे ज्यादा दुखी भी कोई और हो सकता है और उनके दुख को देकर हम अपने दुख को हलका कर सकते फिलाल आज दुखी होने का नहीं बलकि खुश होने का दिन है और अपने स्पिरिट को हाई करने का दिन है क्योंकि आज मैं एक बहुती खास इंसान से मिली हूँ इनका नाम है आतिश इनको पहले आप देखिए और फिर अंदाजा लगाईए कि ये राप कर सकते हैं क्यों को है आतिश से हैं कैसे हो हूं किसी इस आतिश अप कुछ घ्रास पर बढ़ते हो है क्लास एट और अटिश विलाल चशायर होम बर्यातो रोड रांची में है आतिश सुभा मेरा शो सुनते हैं कर दादा है अद्या बस गाने काफी पिलिग ज़टी आप आप देंसे आतिश जो है ना आप देख रहे हैं उनकी स्थिति कब से हुई है आपकी यह हाला है बच्पन से है पर आप इनकी स्थिति पर मत जाएं क्योंकि यह बहुत अच्छा राप करते हैं और आम शौर कि आतिश के राप को सुनकर आपके चहरे पे बड़ी वाली स्माइल आजाएग आतिश अभी विल्चेर पर हैं लेकिन ये उनकी स्पिरिट को कहीं से भी रोक नहीं रहा है आतिश राप बहुत अच्छा करते हैं आतिश हमारे लिसनर्स को ज़रा एक राप सुना दे आदम फोर बनके फुट के सपने किये मैंने चूर उसको मिला ओ तला सा एरा जैसे को एनूर डाकों उम्री माल की मालाई जिसमें जुलती उंगिया में जंगल का बगीर लगता मैंने दुनिया घुंबिया पहारा पे कतारक और में कारतने मुसको मिली नहीं जिंदिकी हिपप बना दुनिया बिताया समय फोन पे और छोड़ी थी लिखाई सियाई पड़ी सुनी बंद स्कूल की पढ़ाई दिखाई नहीं रास्ता टी एसस की सचाई हारा जाई सबको प्यारी पर वो काम की नभाई नींद पेच्छू में पसीने से न बूचता वाक कास खाई से ओती पूरी जब में मसल ताची राख अली बाबा से मैं अलग हूँ अजूबा अनुराख बर्क लेता सब से क्यान की सचाई क्या वाद है अमेजिंग ना अतिश बहुत मजा आया है मुझे आपसे मिलकर आइन मैं बहुत जल्द आपको हमारे स्टूडियो बुलाऊंगे आप आएंगे और रेडियो कैसे वर्क होता है एक्साइटेड हो क्या बात है आतिश माना कि मुश्किल है यह सफर लेकिन हिम्मत और होसला हमेशा यूही बरकरार रखना ऐसे ही स्माइल हमेशा करते है रास्ता है कतिन बहुत बड़ा पड़ा आगे उसके जीत कालिवीत कालिर आप देख मांगे दिख तो रोसली की कीत वाव वेरी गुट वेरी गुट चलाओ